है, क्योंकि उनको लगता है कि धर्म और शास्त्रों के अनुसार वहां पर चीजें नहीं हो रही हैं। ये सवाल तो हमारे धर्म गुरुओं का है ना, हमारे लिए थोड़ी है ये सवाल। उस आक्रोश पर दो चार शोज ये भी होने चाहिए कि हमारे शंकराचार्य इसका बहिष्कार क्यों कर रहे हैं, क्योंकि शंकराचार्य का अपमान हिंदू धर्म के अनुयायियों का अपमान है। ये चारों हिंदू धर्म के स्तंभ हैं। आदि गुरु शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना करी थी और उससे एक तरह से पूरे देश को जोड़ा था। उत्तर में आपका जोशी मठ में, फिर पूर्व में आपका गोवर्धन मठ पुरी में स्थित, दक्षिण में श्रृंगेरी शारदा मठ और पश्चिम में द्वारका पीठ। और इन चारों शंकराचार्यों ने निर्णय लिया है कि वह अयोध्या नहीं जाएंगे और इस पर कोई आक्रोश नहीं है। क्या यह धर्म को आहत नहीं कर रहा है? हम 22 तारीख को जो अयोध्या में मोदी जी के नाक के नीचे मोदी जी की प्रेजेंस और आरएसएस संघ के प्रमुख की प्रेजेंस में हो रहा है, उसमें नहीं जा रहे हैं, जहां हमारे शंकराचार्य नहीं जा रहे हैं। पिछले 48 घंटे में इतना आक्रोश, इतने आहत लोग दिखे, जो भाजपाई मैन्युफैक्चर्ड आक्रोश और आहत था वो काफी चरम सीमा पर भी पहुंचा अपना पिछले 48 घंटे में। मैं दो चार बातें धर्म के बारे में और जो धार्मिक बातें हो रही हैं उसके बारे में कहना चाहती हूं। धर्म जो है वो व्यक्तिगत आस्था का विषय है। हम में से हर व्यक्ति किसी ना किसी धर्म का अनुयायी है, धर्म के मूल्यों को लेके जीता है, धर्म के मूल्यों को लेके मानता है। तो जब धर्म व्यक्तिगत आस्था का विषय है तो उसका इतना विभत्स राजनीतिकरण क्यों किया जा रहा है? क्या उसका इतना विभत्स राजनीतिकरण होना सही है? यह पहला, पहली बात मैं आपके सामने मुखरता से रखना चाहती हूं। दूसरी जरूरी बात, धार्मिक अनुष्ठानों का काम, धार्मिक अनुष्ठानों को करने की विधि, धार्मिक अनुष्ठानों को करने का तरीका धार्मिक लोग जो संबंधित हैं, जो इसको करते हैं, उन पर छोड़ देना चाहिए। और यह सिर्फ मैं नहीं कह रही हूं या सिर्फ हम नहीं कह रहे हैं या ये तमाम लोग देश में नहीं कह रहे हैं, यही कहना इस देश के चार शंकराचार्यों का है। बहुत लोग जो आक्रोश हैं, जो आहत हैं, जो लगातार शोज कर रहे हैं, आपका कहां था यह आक्रोश? आप क्यों नहीं आहत हुए जब हिंदू धर्म के सर्वोच्च चार ज्ञानी जिनको बोला जाता है, जो चार शंकराचार्य हैं, जब उन्होंने निर्णय लिया कि वो अयोध्या नहीं जाएंगे, यह आक्रोश क्यों नहीं आया? यह आहत क्यों नहीं हुए? वो धर्म भीरु कहां थे? ये मैं जानना चाहती हूं। शंकराचार्यों का अपमान या उनको ना बुलाने का जो गलत तरीका था, इस पर क्यों नहीं लोग आक्रोशित हो रहे हैं? क्योंकि बहुत सारे लोग जो नए नए धर्म भीरु बने हैं, वो इस बात को नहीं मानते और ये शायद नहीं जानते हैं कि शंकराचार्यों का हिंदू धर्म में क्या महत्व है। ये चारों हिंदू धर्म के स्तंभ हैं। आदि गुरु शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना करी थी और उससे एक तरह से पूरे देश को जोड़ा था। उत्तर में आपका जोशी मठ में, फिर पूर्व में आपका गोवर्धन मठ पुरी में स्थित, दक्षिण में श्रृंगेरी शारदा मठ और पश्चिम में द्वारका पीठ। और इन चारों शंकराचार्यों ने निर्णय लिया है कि वह अयोध्या नहीं जाएंगे और इस पर कोई आक्रोश नहीं है। क्या यह धर्म को आहत नहीं कर रहा है? सो धार्मिक चीजों में, धार्मिक अनुष्ठानों में, धार्मिक परंपराओं में, सनातन संस्कृति में राजनीति करना सर्वथा गलत है। हम कहां जाने से मना कर रहे हैं? हम 22 तारीख को, और यह बात हमारे अध्यक्ष ने कही है, हम 22 तारीख को जो अयोध्या में मोदी जी के नाक के नीचे मोदी जी की प्रेजेंस और आरएसएस संघ के प्रमुख की प्रेजेंस में हो रहा है, उसमें नहीं जा रहे हैं, जहां हमारे शंकराचार्य नहीं जा रहे हैं। हम जो विभत्स राजनीति की जा रही है उसका हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं। और ये भाजपा का राजनीतिक आक्रोश और आहत होना आपको दिख रहा है, ये देश का नहीं दिख रहा है, ना ये हिंदू धर्म को मानने वालों का दिख रहा है। और रामायण, क्योंकि भगवान राम की बात हो रही है, तो रामायण की सबसे बड़ी सीख तो यह है, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं कहूं व्यापा। चौवालीस प्रतिशत बेरोजगारी की दर आई है कल 20 से 25 साल के युवाओं में। तो राम राज्य में तो उनको एम्प्लॉयमेंट मिलना चाहिए, उस पर चर्चा होनी चाहिए। उस चर्चा से बचे रहिए, इसलिए विभत्स राजनीतिकरण चीजों का करते रहिए। <coughs> राम राज में तो नहीं है कि आदिवासी के सिर पर आप पेशाब करिए, राम ने तो शबरी के बेर खाए थे। तो असलियत यह है कि धार्मिक अनुष्ठानों का काम जो हमारे साधु संत समाज, हमारे शंकराचार्यों को करना चाहिए, वो अब भाजपा ने उसका बीड़ा उठा लिया है। तो उससे लोग आहत हैं, आक्रोशित हैं, लेकिन वो लोग आपको टीवी पर नहीं दिखाई देंगे क्योंकि वो दिखाई नहीं दिए जाते हैं। अंतिम बात एक यही कहना चाहती हूं यहां पर, भाजपा ने इस देश को बहुत तरीके से बांटा। भाजपा ने जाति में, भाजपा ने लैंग्वेज पर, बोलने पर, आप किसकी पूजा करते हैं, कौन सी वेशभूषा पहनते हैं, हर तरह से बांटने का प्रयास किया। लेकिन पहली बार भाजपा ने सनातन धर्म, धर्म को ही संप्रदायों में बांट दिया। कुछ जो वक्तव्य भाजपा के और उनके लोगों के अयोध्या से आ रहे हैं, सुन लीजिए तो लगेगा सम, स, सनातन धर्म को संप्रदाय में बांटने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। congress पार्टी व्यक्तिगत आस्था को सर्वोपरि मानती है। congress पार्टी ने हमेशा कहा है और हम हमेशा मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, जैसा कि पवन जी ने यहां पे कहा, गिरजाघर गए हैं।
और आगे भी आस्था के अनुसार जाते रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, उत्तर प्रदेश congress कमेटी 15 तारीख को सारी कमेटी, वहां के तमाम नेता जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज के साथ अयोध्या दर्शन के लिए जा रहे हैं, तो किसी पर कोई पाबंदी नहीं है। यह व्यक्तिगत इनविटेशन आया था क्योंकि वहां पर इतना विभत्स राजनीतिकरण देखा गया। हमने 22 तारीख को जाने से इनकार किया। हम, हम सबको स्वतंत्रता है, अगर मैं और पवन जी भी जाना चाहें हमें पूरी स्वतंत्रता है जो पार्टी को है, हम में से कोई कभी भी जा सकता है। तो इसका जो विभत्स रूप दिया जा रहा है, जो आक्रोश है, उस आक्रोश पर दो चार शोज ये भी होने चाहिए कि हमारे shankracharya इसका बहिष्कार क्यों कर रहे हैं, क्योंकि shankracharya का अपमान हिंदू धर्म के अनुयायियों का अपमान है।
हाँ, लेकिन सर congress के अंदर
एक सेकंड, मैं अगर इसमें थोड़ा सा ही ऐड करना चाहूँ, हमारे अपने नेताओं, नेताओं को भी यह समझना है कि ये निमंत्रण 22 तारीख का कुछ लोगों को मिला था, वो लोग नहीं जा रहे हैं। आपको जाना है आप बिल्कुल जाइए, जैसा कि मैंने कहा पूरी यूपीसीसी जा रही है 15 जनवरी को संक्रांत के दिन, कोई रोक नहीं रहा है उनको, वो स्वच्छंद है जाने के लिए। तो जो लोग आपत्ति जता रहे हैं, जिनका दिल टूट गया, वो दिल जोड़े वहां जाकर, आए भारत जोड़ो न्याय यात्रा में जुड़े, जहां पर हर वर्ग हर संप्रदाय के लोग आएंगे, जहां पर मूल मुद्दों की भी बात होगी, जिन मुद्दों से भाजपा भागना चाहती है, क्योंकि उनको लगता है कि धर्म और शास्त्रों के अनुसार वहां पर चीजें नहीं हो रही हैं। ये सवाल तो हमारे धर्म गुरुओं का है ना, हमारे लिए थोड़ी है ये सवाल। हम भी भाजपा ने करके दिखा दिया है, सवाल उस पर उठना चाहिए। सवाल दो लोग नहीं जा रहे उस पर चर्चा चल रही है। अरे हिंदू धर्म, हिंदू सनातन परंपरा, हिंदू संस्कृति में shankracharya कहीं नहीं जा रहे हो और उसके बाद वहां से बयानबाजी हो रही कि उनके आने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि वो इस संप्रदाय के ही नहीं है। मतलब सनातन धर्म को भी संप्रदायों में बांट दिया भाजपा ने, जो आज तक हमारी 5000 साल की संस्कृति में कोई नहीं कर पाया। क्या गजब चीजें हो रही हैं, उस पर चर्चा नहीं है। इतना आक्रोश, इतना आहत, congress के कुछ नेता नहीं जा रहे हैं उस पर है। जो congress के पूरी यूपीसीसी जा रही है, अभी और तमाम राज्यों से लोग जाएंगे, उस पर क्यों नहीं है? उस पर क्यों सब लोग चुप हैं?
इससे अलग।
सर, ये आप न्याय यात्रा की बात अभी सुप्रिया जी ने करी, न्याय यात्रा को लेकर जो डोनेशन लिंक और क्यूआर कोड जारी किया गया, उसमें एक पैम्फलेट है उसमें डॉट को डॉट इन है, एक पैम्फलेट जो नया छपा है उसमें डॉट को नहीं है। तो एक तो कहाँ गड़बड़ी है, कौन सा सही है? और BJP का कहना है कि congress इस तरह की गड़बड़ी करके उनके ही लोग अपना पैसा कमाना चाहते हैं, भ्रष्टाचार इसमें भी कर रहे हैं वो।
भाजपा के इतने कंसर्न से मैं बहुत अभिभूत हूं, बस यही कहूंगी इस पर। धन्यवाद।
सर, क्या इसमें कोई गलती हुई है? कौन सा सही है? दो पैम्फलेट छपे, एक में डॉट को है।
मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं।
कोई एफआईआर दर्ज हुई है क्या तेलंगाना में इस बारे में? BJP कह रही है एफआईआर क्यों नहीं कराते, डर क्यों रहे हैं आप लोग?
मुझे लगता है कि जिस टीम ने इस पर काम किया था उनसे कुछ त्रुटि हुई होगी, उस त्रुटि का सुधार हो गया। आप लोग लगातार दो दिन से लाइव कर रहे हैं, आप लोगों के भी कंसर्न से बहुत अभिभूत हूं। मुझे लगता है मुद्दों पे बात करनी चाहिए। एक गलत लिंक पर हम चर्चा किए जा रहे हैं। मुद्दा क्या है आज इस देश का? चौवालीस प्रतिशत बेरोजगारी थी। आप सब लोग टीवी चैनल में, कितने चैनलों ने डिबेट किया उस पर? किसी एक चैनल ने डिबेट किया उस पर? एक ने नहीं किया। किसी एक पेपर की हेडलाइन है, एक पेपर की हेडलाइन नहीं है। क्या मुद्दे हम खोज रहे हैं और किन चीजों पर हम आक्रोशित और आहत हो रहे हैं? धन्यवाद।